घर में मोबाइल का वास्तु कैसा रहे जिससे कि घर में सुख शांति बनी रहे। अब यहाँ पर हमें वास्तुशास्त्र या jyotish शास्त्र तो इस संबंध में कुछ भी नहीं कहता है, लेकिन फिर भी हम यह तो कह सकते हैं ना कि मोबाइल एक उपकरण है जिससे संदेश भेजा जाता है, संदेश प्राप्त किया जाता है और ध्वनि भेजी जाती है, ध्वनि प्राप्त की जाती है, चित्र भेजे जाते हैं, चित्र प्राप्त किए जाते हैं, चलचित्र भेजे जाते हैं, चलचित्र प्राप्त किए जाते हैं और ना मालूम कितने कितने सामाजिक और कार्यालय से संबंधित कार्य हम इससे कर सकते हैं। ना केवल यही बल्कि एक विद्यार्थी के लिए भी उपयोगी है, गृहिणी के लिए भी उपयोगी है, बुजुर्गों के लिए भी उपयोगी है, रोगी के लिए भी उपयोगी है और स्वस्थ व्यक्ति के लिए भी उपयोगी है, डॉक्टर्स के लिए भी उपयोगी है, योगियों के लिए भी उपयोगी है। तो यहाँ हमें इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि इतनी उपयोगी जो वस्तु है, एक उपकरण है जिसे हम मोबाइल का नाम देते हैं, आखिर उसका वास्तु हमारे घर में क्या हो। आज मैं इसी के संबंध में आपको अपने विचार शेयर कर रहा हूँ। दो बातें आप यहाँ ध्यान रखें। बात नंबर एक, घर का वास्तु मोबाइल के लिए, और बात नंबर दो, आपका जो चलता फिरता शरीर है उसमें मोबाइल का स्थान या मोबाइल का वास्तु क्या होगा। पहले हम जो जिस घर में हम रह रहे हैं उस घर में मोबाइल का वास्तु कैसा रखे कि ताकि हम अधिक से अधिक सुख शांति प्राप्त कर सकें। तो इसको रखने का सर्वश्रेष्ठ जो स्थान है वह है उत्तर पश्चिम कोण, जिसे हम वायव्य कोण कहते हैं। आपका खुद का है, आप अपने कमरे के वायव्य कोण में रखिए। घर में यदि एक कॉमन मोबाइल है तो घर के वायव्य कोण में रखे। विद्यार्थी यानी कि जो सदस्य सुन रहा है वह यदि एक विद्यार्थी है तो वह भी अपने स्टडी रूम के वायव्य कोण में रखे। वहीं पर जाकर उसे सुने, देखे, समझे और पुनः उसे वायव्य कोण में ही रख दे। कभी भी किसी भी हाल में इसे ईशान कोण में नहीं रखना चाहिए।
दूसरा स्थान इसका जो घर में बनता है वह आग्नेय कोण। लेकिन उससे सबसे बड़ी परेशानी यह रहती है कि यदि आप आग्नेय कोण में इसे रखते हैं तो उस परिस्थिति में संभव है कि अनावश्यक जो मैसेज आते हैं, मैसेज जाते हैं, कॉल करते हैं, कॉल आते हैं, वीडियो करते हैं, वीडियो आते हैं, एक अनावश्यक रूप से तनाव, एक क्रोध आप में पैदा होगा। उससे बचने के लिए आप आग्नेय कोण को अवॉइड करें। नैऋत्य कोण, नैऋत्य कोण में भी आप रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए ये सबसे निकृष्ट स्थान है। कारण ये है कि यहाँ अगर आपने वायव्य कोण, सॉरी, आपने अगर अपना मोबाइल रखा तो जो संदेश आते हैं जाते हैं, वीडियो आते हैं जाते हैं, आपके वहाँ ख्यालात नेगेटिविटी लेकर ही उत्पन्न होंगे। नकारात्मकता आपके जहन में या तो भरी जाएगी, उससे मोबाइल से प्राप्त होगी, या सुनते सुनते आप इतने नेगेटिव हो जाएंगे कि उस मोबाइल पर कुछ कुछ भी कह सकते हैं और किसी भी प्रकार का अपना प्रेजेंटेशन जो सामने वाले को अच्छा ना लगे और जिसकी वजह से घर में संकट उत्पन्न होते हैं, व्यवसाय में, नौकरी में संकट उत्पन्न होते हैं, ऐसी नौबत आ जाए। इसलिए भूल कर भी कभी नैऋत्य कोण में, अपने कमरे का नैऋत्य कोण हो चाहे घर का नैऋत्य कोण हो, नैऋत्य कोण में कभी भी आप मोबाइल को ना रखें और ना वहाँ खड़े होकर मोबाइल सुने। हाँ, अब सवाल है कि मैंने आपको कहा दूसरी बात कि मोबाइल का वास्तु हमारे शरीर के लिए कैसा रहेगा, तो यहाँ मैं आपको यह बात शेयर करने जा रहा हूँ। एक तो अपनी दोनों जो किडनी है वहाँ उसके पास में आप बेल्ट लगाकर या पर्स लेकर वहाँ आप मोबाइल ना रखें, अन्यथा किडनी पर बुरे असर होंगे। दूसरी बात यह है कि जेंट्स के शर्ट्स और टी शर्ट्स में ऊपर की जेब होती है, वो भी लेफ्ट हैंड साइड में होती है, जहाँ हमारा दिल काम करता है, वहाँ पर भी कोशिश करें कि आप मोबाइल नहीं रखें, वह मुनासिब नहीं है। अब सवाल हुआ कि फिर हम मोबाइल कहाँ रखें, तो या तो आप अपने थाइज के पास में दोनों तरफ जो जेब बनी हुई है पैंट में वहाँ हम रखें, या बाद में कोई ऐसा आप बॉक्स या बैग रखें कि जो कुचालक हो, सुचालक ना हो। कहने का मतलब यह है कि जिससे जो रेडिएशन निकलते हैं वो आपकी बॉडी पर कम से कम प्रभाव डाले। हाँ, इसको जब हम सुनते हैं तो बाएं कान के पास रखकर थोड़ी दूरी, एक दो इंच की दूरी बनाकर इसे सुनना चाहिए। क्यों कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हो सकता है कि दस पाँच साल बाद में हमें सुनाई देना कम हो जाए और एक समय ऐसा आएगा कि हम बहरे हो जाए। यदि आपकी गुप्त बातें नहीं हैं तो आप स्पीकर ऑन करके ही इसे सुनें। जहाँ तक हो सके केवल आवश्यक बातें हो वही केवल सुने, देखे, भेजे, अनावश्यक बातों को नहीं। दाहिने कान के पास में रखकर या दाहिने कान से लगाकर कोशिश ये करें कि कभी भी मोबाइल का प्रयोग ना करें। तो vastu के ये जो उपयोग है वो शरीर के लिए मैंने आपको बताया, हाथ में रखिए कोई दिक्कत नहीं है, और आपको घर में कहाँ रखना है वह भी बताया। और आज यह एक जो इंस्ट्रूमेंट है वह आम आदमी के जीवन का अभिन्न अंग बनता चला जा रहा है। लोग बाग एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन, चार चार मोबाइल भी अपने साथ में रखने लग गए हैं। पहले किसी ज़माने में टू जी, थ्री जी ऐसे कोई आता था, आज फाइव जी भी मोबाइल आ रहा है। जैसे जैसे इसकी जो क्षमता बढ़ रही है वैसे वैसे रेडिएशन भी खतरनाक होते चले जा रहे हैं। ना केवल आँखों को बल्कि हमारे ब्रेन को, हमारे डाइजेशन सिस्टम को, हमारी मेमोरी को, सबको ये डिस्टर्ब करते हैं। लेकिन अब इसकी, इसका उपयोग कब, कैसे, कहाँ आपको करना है, यह तो हर व्यक्ति स्वयं अपने बारे में निर्धारित करता है, मैनेज करता है। मुझे उम्मीद है कि घर में मोबाइल का vastu क्या रहना चाहिए आपको समझ में आ गया होगा। जय श्री कृष्ण।